हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि IGNOU Exam की तैयारी हम लोग कैसे करें कम समय में। ठीक है, सबसे पहली बात कि ये सभी एग्ज़ाम्स के लिए है, चाहे वो बीए कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, बीएससी कर रहे हो, बीसीए कर रहे हो, एमसीए कर रहे हो, एमसीए एमबीए कर रहे हो, या फिर एमए कर रहे हो, एमकॉम कर रहे हो, या फिर पीएचडी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए ये स्ट्रेटेजी काम आ सकता है। ठीक है, सो सबसे पहली बात कर सबसे पहले बात करते हैं IGNOU की और हमें इस स्ट्रैटेजी की क्यों आवश्यकता है और क्यों हमें इसे फॉलो करना चाहिए। देखिए, IGNOU में क्या होता है कि आपको इतने सारे बुक्स दे दिए जाते हैं कि उनको पढ़ पाना पॉसिबल नहीं होता है। ठीक है, मतलब IGNOU वाले बुक नहीं देते आपको, एक आपको एक पूरी की पूरी लाइब्रेरी दे देते हैं कि पढ़ते रहो भाई। ठीक है, तो उस केस में उतने सारे बुक्स को पढ़ पाना पॉसिबल तो है, बट उनको याद रख पाना, उन कॉन्सेप्ट्स को अपने माइंड में कैप्चर करके रख पाना सबके लिए पॉसिबल नहीं। मे बी कुछ बच्चे होंगे उनके लिए पॉसिबल हो सकता है, कुछ होते हैं शार्प माइंड वाले, ओके, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है। ओके, सो उस केस में हम लोग इस इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करेंगे तो हमारे पास एक अच्छा रिजल्ट आ सकता है। सो, सबसे पहला है कि पिछले पाँच साल का क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड डाउनलोड कीजिए और उनको प्रैक्टिस कीजिए, उनको आप लगातार पढ़ते रहिए, उनको कवर कर लीजिए, पूरा का पूरा पाँच साल का जितना भी क्वेश्चन है सब आप पढ़ लीजिए। लेकिन आपको नहीं पढ़ना है लास्ट ईयर का क्वेश्चन या फिर लास्ट सेमेस्टर का क्वेश्चन। अगर लास्ट सेमेस्टर है आपका तो लास्ट सेमेस्टर का आपको क्वेश्चन नहीं पढ़ना है और लास्ट ईयर का आपको क्वेश्चन नहीं पढ़ना अगर ईयर वाइज आपका एग्जाम होता है तो। मेरा कहने का मतलब ये है, एक्चुअली सेमेस्टर ही अगर कहें तो बेहतर है, because जून और दिसंबर दो बार एग्जामिनेशन होता है यहाँ ये IGNOU में। ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब ये कि आप पाँच साल को पढ़ेंगे, पेपर क्वेश्चन पेपर को पढ़ेंगे, लेकिन उसमें से लास्ट वाले को माइनस कर देंगे, यानी कि लास्ट को माइनस कर देंगे, सिंपली रहेगा क्या फोर ईयर का और मे बी फोर पॉइंट फाइव ईयर का। ठीक है, यानी कि अगर सेमेस्टर वाइज बात करें तो फाइव ईयर में कितना हो जाएगा आपका, एक ईयर में दो सेट क्वेश्चन आपको मिलेगा सेमेस्टर वाइज को, तो फाइव ईयर में टेन सेट्स आपको मिलेगा, क्वेश्चन का टेन सेट मिलेगा। ठीक है, सो टेन सेट में एक लास्ट वाला सेट को माइनस कर देना, यानी कि आपको टोटल नाइन सेट पढ़ना है क्वेश्चन का। ठीक है, ये सेमेस्टर हो या ईयर हो, सभी को नाइन सेट पढ़ना है इसी तरीके से। ठीक है, ओके, उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा है वह है असाइनमेंट क्वेश्चन। देखिए, असाइनमेंट का जो क्वेश्चन होता है वो बहुत ही कम पॉसिबिलिटी होती है कि आपको क्वेश्चन में पूछा जा सकता है थ्योरी पेपर में। ठीक है, सो इसको भी आप इग्नोर कर सकते हैं।
प्लस चूँकि आपने असाइनमेंट बनाया हुआ है तो अगर इससे क्वेश्चन आ भी जाता है तो उसको आप आसानी से कर सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि आपको अपने पढ़ाई में पूरा ध्यान लगाना है और उसमें आपको बने रहना है, ठीक है। अगर आप अपनी पढ़ाई में बने हुए नहीं रहेंगे, यानी कि आप दो दिन पढ़ते हैं सप्ताह में और बाकी पाँच छः दिन इधर इधर उधर गायब रहते हैं, तो फिर कोई भी एग्ज़ाम क्लियर करना पॉसिबल नहीं। लगातार बने हुए रहिए। अगर आप मेरी मेरा जो स्ट्रैटेजी है उसको अगर फॉलो कर सकते हैं तो आपको बेहतर रिजल्ट मिल सकता है। मेरा स्ट्रैटेजी मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है। जैसे कि पाँच साल का क्वेश्चन है जिसमें मैंने कहा कि अगर एक साल में दो सेट है तो फाइव ईयर में टेन सेट होंगे। टेन सेट में से एक सेट माइनस कर दीजिए तो नाइन सेट आपके पास क्वेश्चन मिलते हैं। अब नाइन सेट में एज्यूम मैं करता हूँ कि दस क्वेश्चन है तो ये टोटल हो जाएगा नाइन्टी क्वेश्चन आपका, ठीक है। नाइन्टी क्वेश्चन हो जाएगा आपके पास। मान लीजिए कि महीने का दो महीना आपके पास लगभग है, या फिर हम लोग ले लेते हैं कि तीन महीना हम लोगों के पास पढ़ना है, हम लोगों को थ्री मंथ्स पढ़ाई करना है, तो थ्री मंथ्स में थ्री मल्टीप्लिकेशन थर्टी कर लेते हैं, थर्टी वन वन को मार देते हैं, हटा देते हैं उसको, ठीक है। तो ये हो गया आपका नाइन्टी डेज़। तो नाइन्टी डेज़ आपके पास पढ़ाई करने के लिए है और आपके पास नाइन्टी क्वेश्चन है, ठीक है। सो आप सिर्फ एक घंटा पढ़िए, एक घंटा ही आपको पढ़ना है और एक क्वेश्चन को कवर करना है, ठीक है। सो फर्स्ट डे में आपको क्या करना है कि फर्स्ट डे में आप एक क्वेश्चन पढ़ते हैं, एक क्वेश्चन आपने पढ़ाई किया। फिर सेकेंड डे में क्या कीजिए कि सेकेंड डे में इस पुराने वाले क्वेश्चन को जो कि आप बहुत अच्छे तरीके से कर चुके हैं, इसमें सिर्फ पाँच मिनट या फिर दस मिनट दीजिए, सिर्फ एक बार स्टडी कर लीजिए, इसको पढ़िए प्लस एक नया क्वेश्चन पढ़िए। फिर थर्ड डे में क्या कीजिए कि आपने जो दो क्वेश्चन प्रिपेयर किया हो अच्छी तरीके से, उसको सिर्फ एक बार रीड कर लीजिए दो क्वेश्चन को, प्लस एक नया क्वेश्चन पढ़िए। इस इस तरीके से आप एक घंटा भी अगर पढ़ते हैं पर डे तो तीन महीने में आपका पूरा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो है वो प्रिपेयर हो जाता है, ठीक है। सिर्फ एक घंटे एक घंटा मैंने लिया हुआ है आपका वक्त, ठीक है। और बाकी का समय अगर आपका पढ़ने का मन करता है तो बाकी आपके पास जो ब्लॉक है, बहुत सारे ब्लॉक हैं, बहुत सारे बुक्स होते हैं, उसको पढ़िए एक घंटा दो घंटा जो अगर आप रीडिंग देना देना है, जिससे आप रीडिंग देते हैं वैसे पढ़िए। ऐसा नहीं कि इसी पर आपको डिपेंड रहना है, आप थोड़ा सी थोड़ी सी और मेहनत कीजिए, ब्लॉक्स में पढ़िए, अच्छा रिजल्ट और बेहतर रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो इस स्ट्रैटेजी के साथ अगर आप पढ़ेंगे तो आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा और बहुत ही अच्छे मार्क्स आपके आएंगे, ठीक है। अभी ये जो पूरा है ये है सिर्फ थ्योरी पेपर के लिए, ठीक है। यानी कि अगर आप बीसीए कर रहे हैं, एमसीए कर रहे हैं, एमबीए कर रहे हैं और भी बहुत सारे प्रोग्राम हैं जिनमें प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होता है जो कि लैब में किया जाता है, तो ये उस प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के लिए नहीं, यानी कि अगर प्रैक्टिकल एग्जाम में अगर आप फाइव ईयर का क्वेश्चन पढ़ते हैं तो बहुत ही रेयर केस में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, और जब रिपीट होते हैं तो हूबहू वैसे ही रिपीट हो जाते हैं, लेकिन मैंने बहुत कम देखा हुआ है कि रिपीट होता है, ठीक है। तो आपको इसको ध्यान में रखना है। थ्योरी की बात करें तो थ्योरी में ये स्ट्रैटेजी आप बीए में, बीकॉम में, बीएससी में और एमए वगैरह जो भी होता है सभी में आप इसको थ्योरी के लिए इस स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल कर सकते हैं अच्छे मार्क्स लाने के लिए, ठीक है।
और एट द एंड मैं इतना कहूँगा कि आपको इसी पर डिपेंड नहीं रहना है बिल्कुल भी। हाँ, ये एक तरीका है कि आप एग्ज़ाम्स को पास कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं, लेकिन आपको बहुत बेहतर करना है तो उसके लिए आप ब्लॉक्स को कम से कम एक बार रीड ज़रूर कीजिए। खास करके B A, B com, B S C, M A जो होते हैं उन स्टूडेंट को मैं कहूँगा कि एक बार कम से कम ब्लॉक्स को आप रीड कर लीजिए, बिकॉज आपके पास एक साल का वक्त होता है, यानी कि यानी कि आपके पास वन ईयर होता है। अगर इसकी बात करें B C A, M C A या फिर बाकी चीज़ों की जो सेमेस्टर वाइज एग्जाम देते हैं उनकी बात करें तो उनके पास सिक्स मंथ होता है ओनली, जिसमें से दो महीने बाद उनको बुक्स मिलते हैं, यानी कि उनके पास सिर्फ फोर मंथ होती है पढ़ाई करने के लिए। तो उन लोगों के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है कि सारे बुक्स को पढ़ना, मतलब सभी ब्लॉक्स को पढ़ना। तो उस केस में आप सिर्फ इसको फॉलो कीजिए, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। Thanks for watching.